हेलो दोस्तों, welcome to electronic study YouTube channel. आप सभी को नमस्कार। यहाँ पर अपने इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके बीटीसी या फिर जब आप डीएलएड की बात करते हो 2017 बैच के ओरिजिनल मार्कशीट के बारे में। यहाँ पर आपकी बैक भी आई है या अगर आप पूरी तरीके से पास हैं तो उन दोनों की मार्कशीट जो है वो आपके कॉलेज में आ चुकी है। पूरे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। मैं पहले सेमेस्टर से लेकर के चौथे सेमेस्टर तक सभी जो ओरिजिनल मार्कशीट है इस समय आप देख भी पा रहे होंगे, उन सभी के बारे में यहाँ पर हम आपको जानकारी देंगे। आपको कैसे मार्कशीट आप, आपके कॉलेज से प्राप्त होगी, कैसे वहाँ से लेना है आपको, उसके संदर्भ में भी यहाँ पर हम जानकारी दे देंगे। एक चीज़ और बता दूँ, इसके पहले जो वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मार्कशीट मिलने के बाद आपको आपके डाइट से जा कर के वहाँ पर एक बार फिर से एक तरीके से कह लो कि उसे वेरीफाई करवाना होगा, तो वो चीज़ भी अभी ऐसे में नहीं करना है। उन सभी के बारे में हम आपको यहाँ पर जानकारी देंगे। जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बात कर लेते हैं यहाँ पर जो इस समय आप देख पा रहे हो, ये है यूपी DElEd 2017 पहले सेमेस्टर की मार्कशीट है ये, जो कि मई 2018 में आपका पेपर हुआ था। ठीक है, परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश प्रयागराज। और ये जो मार्कशीट है वो डायट लखनऊ से है, आप यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे। अगर मैं बात करूँ वही सब्जेक्ट बाल विकास शिक्षण अधिगम के सिद्धांत, नीचे आप देखोगे रिजल्ट में आपको ऐसे जो आपकी ओरिजिनल मार्कशीट होगी कुछ इसी तरीके से आपको मिलेगी। ठीक है, यहाँ पर प्रभारी वरिष्ठ प्रवक्ता डायट लखनऊ से जो किरण मिश्रा जी हैं उनके सिग्नेचर, और यहाँ पर पवन कुमार जी के साइन है जो कि प्राचार्य हैं डायट लखनऊ के। ठीक है, जो लखनऊ का डायट है वो निशातगंज में पड़ता है। तो यही चीज़ आपको वेरीफाई करवानी थी कि डायट से वेरीफाई करवा लीजिए, फिर आपकी मार्कशीट जो है वो सही रहेगी। लेकिन ऐसे में कॉलेज वाले आपकी मार्कशीट को वेरीफाई करवा के देंगे, नहीं करवा रहे हैं तो आप खुद जो है एक बार उनसे पहले कहिएगा, अगर नहीं करवाते हैं तो आप डायट जा करके खुद से ये चीज़ करवा सकते हैं। यहाँ पर और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ जो रिलीज़ की डेट है आपकी देख लीजिए 22 सितंबर 2020, एक महीना पहले, आज 23 तारीख है, 23 अक्टूबर चल रहा है, एक महीना पहले जो है आपकी जो मार्कशीट है वो जारी की जा चुकी है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है यूपी DElEd 2017 सेकंड सेमेस्टर की मार्कशीट जो कि जनवरी 2019 में आपका पेपर हुआ था। लखनऊ से आपका डायरेक्ट लखनऊ आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पर रिजल्ट में आप देखिएगा जो है आपका भी ऐसे रिजल्ट दिखेगा, ये चीज़ें आपकी दिखेंगी, मार्कशीट सीरियल नंबर क्या है और बाकी बातें। यहाँ पर किरण मिश्रा जी के साइन फिर से, और यहाँ पर पवन कुमार जो कि निदेशक हैं और प्राचार्य हैं आपके जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान लखनऊ के। आपका जो भी डाइट होगा, आपके डाइट के जो प्राचार्य हैं उनका सिग्नेचर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं पा रहे हैं 2017 थर्ड सेमेस्टर की मार्कशीट है आपकी, ये जून 2019 में आपका एग्जाम हुआ था। डाइट लखनऊ से सब्जेक्ट वगैरह को भी आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, और लास्ट में सिग्नेचर और बाकी सारी बातें। ठीक है, अब चूंकि आपको यहाँ पर मैं बता दूं, इसमें जो है इस कैंडिडेट की एक में बैक आई थी, इसलिए ओवरऑल रिजल्ट जो है वो फेल दिखा रहा है। आप लोगों को मैं बता दूं ओवरऑल रिजल्ट फेल दिखा रहा है तो वो कहाँ दिखा रहा है ये देखिएगा यहाँ पे।
ओवरऑल रिजल्ट फेल, आपको मैं बता दूं एक सिंगल सब्जेक्ट में आपकी अगर बैक है, दो में बैक है, तो आपका भी ओवरऑल रिजल्ट जो है वो फेल दिखाएगा। तो उसमें बिल्कुल से परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप बैक पेपर देंगे आप पास होंगे, एक फिर से मार्कशीट आपकी ओरिजिनल आएगी आपके कॉलेज में और ओवरऑल रिजल्ट में आपका क्या लिखा हुआ होगा, पास लिखा होगा। तो इसमें कुछ भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, कैसे भी करके। बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी। ये आपके चौथे सेमेस्टर की मार्कशीट है और फोर्थ सेमेस्टर में ही आपका ओवरऑल रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। कोई और सवाल है आपके यहाँ पे तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। अपने कॉलेज जाइए आप, 22 सितंबर को ये रिलीज़ हो चुकी है। ऐसे में आप डेट यहाँ पर बाकायदा देख पा रहे होंगे। वेरीफाई नहीं है तो उनसे एक बार कॉलेज वालों से आप कहिए और उसके बाद आप अगर वो नहीं करते हैं तो अपने डायरेक्ट जा कर के आप खुद से ये चीज़ करवा सकते हो। वो बात अलग है कि आपसे आपकी मार्कशीट को देने के लिए वो कुछ पैसे ज़रूर लेंगे, ठीक है जी, कहीं 500, कहीं 1000 रुपये, कहीं 1500 रुपये वो अपने हिसाब से ज़रूर लेंगे। तो ये चीज़ अब आपके ऊपर है कि आप कैसे उसे मैनेज करते हैं। बाकी आपकी जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो आ चुकी है, कॉलेज से संपर्क करें और आपकी जो इसके पहले जो भी मार्कशीट आपकी जमा थी टेंथ इंटरमीडिएट को लेकर के जब आप बात करते हो या फिर ग्रेजुएशन में, उसे भी आप ज़रूर वापस ले लें। बिल्कुल से समय ना गंवाइए, मार्कशीट आप अपने पास में रखिए, तैयारी करते रहिए बाकी परीक्षाओं की, जो आपकी सी टेट है एग्ज़ाम या यूपी टेट को लेकर के। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में और भी बाकी बच्चों तक पहुंचाएं। हम आपसे मिलेंगे जल्दी एक और वीडियो को लेकर के। Thanks for watching.